Hello दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप लोग भी अच्छे होंगे। मैं आज आपको aspen के पेशेंट की लक्षण बताऊंगी, कैसे होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, Bach flower की दूसरी दवा aspen के बारे में बात कर रही हूँ। aspen mostly डर, बेचैनी, घबराहट के लिए इस्तेमाल की जाती है, लेकिन इसके डर के ख़ास बात यह है कि इससे फिर अननोन फेयर होता है। जैसे मैं आपको समझाती हूँ, कोई पेशेंट उसे जानवर का डर है, किसी पेशेंट को अंधेरे का डर है, किसी को लाइट का डर है, ओके। लेकिन aspen के पेशेंट को ये पता ही नहीं होता है कि उसे किस चीज़ का डर है, पर डर है, बेचैनी है, घबराहट है। There is no answer. ये अपनी तकलीफ़ें ज़्यादा किसी को बोल नहीं पाते हैं, अपनी तकलीफ़ें को अपने तक ही रखना चाहते हैं। कुछ पेशेंट को ऐसी तकलीफ़ें होती है, वो इतना बोलता है कि सामने वाला टॉर्चर हो जाता है। जैसे कैलकेरिया कार्ब का पेशेंट है, वो इतना बोलता है कि सामने वाले के नाक में दम कर देता है। पर इसका अपोजिट aspen का पेशेंट होता है, वो कुछ बोलता ही नहीं है। इसके कुछ फिजिकल सिम्टम्स भी होते हैं, जैसे दिल की धड़कन बढ़ जाना, बॉडी का अपना पसीना आना। अगर इन लोगों को डर लगा और आप लोग कंपनी देंगे तो ये लोग रिलैक्स महसूस करते हैं। कुछ समय के लिए इनके अंदर से डर ख़त्म हो जाता है, लेकिन जब ये अकेले होते हैं तो फिर उसी तरह इनको डर महसूस होने लगता है। अक्सर कुछ ऐसे पेशेंट होते हैं जिसका फेयर कम हो जाता है, घबराहट कम हो जाती है। आशा करती हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोग को aspen के बारे में जानकारी समझाने की कोशिश की हूँ और आप लोग समझ भी गए होंगे। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।